सी ए को ए सी भी लिख सकते हैं।
This call is now being recorded.
तो मैं इस तरह से त्रिभुज का परिमाप ज्ञात कर सकता हूँ, यह हमने पिछले क्लास में पढ़ लिया था। तो चलिए अब इसके, इसी पे आधारित एक क्वेश्चन करेंगे, जिसे हम रिकॉल टेस्ट बोलते हैं। तो आप सभी को अभी रिकॉल टेस्ट अपनी स्क्रीन पे दिख रहा होगा। आप सभी को रिकॉल टेस्ट अपनी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। आप आज पोल सेक्शन में आंसर नहीं कर पाएँगे, इसलिए आप कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे। इसलिए आप कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे। आपको एक त्रिभुज दिया गया है, जिस त्रिभुज है जिसकी भुजाएँ दी हुई हैं तीन सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर और जेड सेंटीमीटर, और परिमाप दिया गया है बारह सेंटीमीटर। तो आपको वाई, अच्छा यहाँ पे ये वाई का मान नहीं है, ये जेड का मान है। यहाँ पर ये जेड का मान है, तो आपको जेड का मान ज्ञात करना है। वेरी गुड, काफी बच्चों के आंसर आ रहे हैं। सभी बच्चे सॉल्व करेंगे, सभी बच्चे इसको सॉल्व करेंगे, सभी बच्चे इसे सॉल्व करेंगे। एक त्रिभुज दिया हुआ है हमें, त्रिभुज की भुजाएँ दी हुई हैं। त्रिभुज की भुजाएँ क्या क्या दी गई हैं? तीन सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर और जेड सेंटीमीटर, और परिमाप हमें बारह सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो हमें जेड का मान ज्ञात करना है। तो हमें जेड का मान ज्ञात करना है। अगर किसी बच्चे ने आंसर नहीं किया है तो वो आंसर करे, सभी बच्चों को आंसर करना है। देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ऐसा कॉन्सेप्ट हम सेम टाइप का क्वेश्चन लास्ट क्लास में कर चुके हैं। लास्ट क्लास में हम सेम टाइप का क्वेश्चन कर चुके हैं। तीस सेकंड और वेट करते हैं, फिर इसे हम सॉल्व करेंगे। तीस सेकंड और वेट करते हैं, फिर इसे सॉल्व करेंगे। इस तरह का क्वेश्चन हम पिछली क्लास में कर चुके हैं। हमें त्रिभुज की भुजाएँ दी हुई हैं और परिमाप दिया गया है, तो त्रिभुज की हमें तीसरी भुजा ज्ञात करनी है। दो भुजाएँ दी हुई हैं, तीसरी भुजा का मान हमें ज्ञात करना है। तीसरी भुजा का मान हमें ज्ञात करना है त्रिभुज की। अगर किसी बच्चे ने आंसर नहीं किया तो कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे। सभी बच्चों को आंसर करना है, ऐसा कोई भी बच्चा नहीं हो जो आंसर नहीं करे। सभी बच्चों को आंसर करना है। पांच सेकंड और वेट करते हैं, पांच सेकंड और वेट करते हैं, फिर इसे सॉल्व करेंगे। Five, four, three, two, one, times up. देखिए हमें दिया हुआ है, मान लीजिए किसी त्रिभुज की भुजाएँ क्रम से तीन सेंटीमीटर, पांच सेंटीमीटर और जेड सेंटीमीटर हैं। तो मैंने एक त्रिभुज बनाया इस तरह से। मान लीजिए मैं एक त्रिभुज ड्रॉ करता हूं, यह मैंने कोई एक त्रिभुज बनाया है इस तरह से।
इसकी मुझे तीन भुजाएँ कौन कौन सी दी हुई हैं? मान लीजिए एक दी हुई है तीन सेंटीमीटर, यह भुजा दी हुई है मुझे पाँच सेंटीमीटर और यह भुजा दी हुई है मुझे जेड सेंटीमीटर और मुझे परिमाप दिया गया है टोटल बारह सेंटीमीटर। तो हम जानते हैं कि त्रिभुज का परिमाप क्या होता है। त्रिभुज का परिमाप होता है त्रिभुज की तीनों भुजाओं का योग। हमने यही कंसेप्ट पढ़ा था पिछले क्लास में कि त्रिभुज का परिमाप त्रिभुज की तीनों भुजाओं का योग होता है। तो यहाँ पे अगर मैं लिखूं परिमाप क्या हो जाएगा? तीन सेंटीमीटर प्लस पाँच सेंटीमीटर प्लस जेड सेंटीमीटर, यही तो होगा परिमाप। और परिमाप का मान मुझे दिया गया है बारह सेंटीमीटर, तो मैं परिमाप के मान की जगह लिखता हूँ बारह सेंटीमीटर बराबर तीन प्लस पाँच सेंटीमीटर प्लस जेड सेंटीमीटर। देखिए बारह की जगह बारह सेंटीमीटर, तीन और पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा आठ सेंटीमीटर, जेड की जगह जेड सेंटीमीटर। अब अगर मैं इस आठ को यहाँ की जगह यहाँ ले जाऊँ तो ये आठ यहाँ प्लस में है तो इधर जाने पे माइनस में हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा बारह, देखिए इसे मैं यहाँ लिख रहा हूँ, नीचे थोड़ा जगह नहीं है क्योंकि बारह माइनस आठ सेंटीमीटर बराबर जेड सेंटीमीटर, बारह में से आठ गए तो बचे चार सेंटीमीटर बराबर आ गया जेड। तो हमारा जेड का मान क्या आ गया चार सेंटीमीटर, यानी कि ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही आंसर है। ऑप्शन ए हमारा क्या हो गया, बिल्कुल सही आंसर हो गया। अगर किसी बच्चे को स्क्रीनशॉट लेना है तो वो स्क्रीनशॉट भी ले सकता है। ठीक है, तो देखिए अब हम पिछली क्लास में हमने कुछ त्रिभुज के क्षेत्रफल की भी बात करी थी। त्रिभुज के क्षेत्रफल की भी हमने थोड़ी बात कर ली थी कि त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है। हमने पढ़ा था कि त्रिभुज का क्षेत्रफल का जो सूत्र होता है वह होता है एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, या फिर अगर मैं इंग्लिश में बोलूं तो one by two into base into height, one by two into base into height. यह हमने पिछली क्लास तक पढ़ लिया था। फिर हमने यह देखा था कि क्षेत्रफल को निकालने के लिए अगर मैं इसके सूत्र को ध्यान से देखूँ तो उसमें मेनली दो चीजें आ रही हैं, एक तो आधार आ रहा है और एक ऊंचाई आ रही है, या फिर अगर इंग्लिश में बात करूँ तो एक तो बेस आ रहा है, एक हाइट आ रही है। तो मैं विभिन्न प्रकार के त्रिभुजों में आधार और ऊंचाई किस किस प्रकार से निकाल सकता हूं, यह हमने पढ़ा था। अगर आपको ध्यान हो तो हमने सबसे पहले समकोण त्रिभुज के बारे में पढ़ा था। मान लीजिए यह कोई एक समकोण त्रिभुज है, माना यह कोई एक हमारा समकोण त्रिभुज है जिसमें हमें, जिसका नाम मान लेते हैं हमें दिया गया है ए, बी और सी, और यह 90 डिग्री हमें दिया गया है। यह हमारा समकोण त्रिभुज है। सबसे पहला टाइप हमने यही देखा था कि इसमें आधार और ऊंचाई हम किस प्रकार पहचानेंगे। तो इसका यह जो भुजा होती है 90 डिग्री के सामने वाली, यह भुजा होती है हमारी कर्ण, जिसे हम इंग्लिश में हाइपोटेनियस भी कहते हैं, जिसे हम इंग्लिश में हाइपोटेनियस भी कहते हैं। तो इसको छोड़कर, कर्ण को छोड़कर जो दोनों भुजाएँ होती हैं वो हमारी आधार और ऊंचाई होती हैं, वह हमारी आधार और ऊंचाई होती हैं। तो हम किसी भी भुजा को आधार मान सकते हैं और किसी भी भुजा को ऊंचाई मान सकते हैं। यह हमने पढ़ा था समकोण त्रिभुज के लिए। फिर हमने देखा था कि समबाहु त्रिभुज के लिए आधार और ऊंचाई किस प्रकार निकालते हैं। समबाहु त्रिभुज के लिए मान लीजिए यह कोई हमें एक समबाहु त्रिभुज दिया गया है, मान लीजिए यह हमें कोई समबाहु त्रिभुज दिया गया है इस प्रकार से, इसका नाम मान लेते हैं, अभी के लिए इसका नाम रख लेते हैं पी क्यू आर, त्रिभुज पी क्यू आर। और इसमें हमने भुजाओं को माना था ए ए ए। तो इसमें हमने देखा था कि इसका आधार तो हम कोई भी मान सकते हैं, इसका आधार तो हम तीनों भुजाओं में से कोई भी मान सकते हैं, क्योंकि तीनों ही भुजाएँ सेम है, ये तीनों ही भुजाएँ बराबर हैं, तो आधार तो हो गया हमारा ए। फिर हमने इसमें बात की थी कि इसमें ऊंचाई किस प्रकार निकालेंगे, इसमें ऊंचाई किस प्रकार निकालेंगे। तो हमने बहुत ही लंबी, आपको ध्यान हो तो कैलकुलेशन की थी। इस पे हमने इस प्रकार से एक परपेंडिकुलर डाला था, 90 डिग्री बनाया था, हमने पाइथागोरस प्रमेय का यूज किया था। तो देखिए वो सब सिर्फ आपको बताने के लिए था कि इसकी ऊंचाई कैसे आती है। अगर आपको वो याद भी नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप ऊंचाई याद रख सकते हैं। इसकी ऊंचाई क्या होती है, रूट तीन बटा दो इंटू ए, रूट तीन बटा दो इंटू ए। तो यह हमने पढ़ा था समबाहु त्रिभुज के लिए कि समबाहु त्रिभुज के लिए आधार होता है ए या फिर कोई भी भुजा, और ऊंचाई होती है रूट तीन बटा दो गुणा उसकी भुजा। अभी के लिए भुजा ए है तो इसलिए यहाँ पे ए लिखा हुआ है। यह हमने पिछली क्लास में पढ़ लिया था। अब अब हम बात करते हैं तीसरे टाइप के त्रिभुज की। तीसरे टाइप का त्रिभुज क्या हो सकता है? देखिए समद्विबाहु त्रिभुज, तीसरा टाइप का त्रिभुज हो सकता है समद्विबाहु त्रिभुज। अच्छा, आप में से कुछ बच्चों का डाउट ये होगा कि सर हम इनकी आधार और ऊंचाई क्यों निकाल रहे हैं। हमने सबसे पहले समकोण त्रिभुज की देखी, फिर हमने समबाहु त्रिभुज की देखी, और आज हम समद्विबाहु त्रिभुज की भी देखेंगे। तो सर हम इनकी आधार और ऊंचाई क्यों निकाल रहे हैं? देखिए आधार और ऊंचाई इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि क्षेत्रफल के सूत्र में यही दो मेन पॉइंट हैं, यही दो हमारी मेजर डायमेंशन हैं, एक आधार है और एक ऊंचाई है। अगर हमें दोनों पता लग गया, किसी त्रिभुज का आधार पता लग गया और ऊंचाई पता लग गया, तो हम उसका क्षेत्रफल बड़ी ही आसानी से निकाल सकते हैं। कैसे? एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई से, एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई से हम उसका क्षेत्रफल आराम से निकाल सकते हैं। तो इतना हमने पिछली क्लास तक पढ़ लिया था।
इतना हमने पिछली क्लास तक पढ़ लिया था। आपको यह टेबल ध्यान होगी तो इसमें हमने समकोण त्रिभुज में लिख लिया था, आधार बी होता है, ऊंचाई ए होती है, जो हमें आकृति दी हुई है उसके हिसाब से। फिर समबाहु त्रिभुज में हमें इस तरह की आकृति दी थी, उसका आधार ए आया था और ऊंचाई रूट तीन बटा दो गुणा ए आई थी। यह कैसे निकली थी? पाइथागोरस प्रमेय का हमने यूज़ किया था और फिर हमने ये ज्ञात किया था। वो बस आपको बताने के लिए था। काफ़ी बच्चों को हो सकता है उसमें प्रॉब्लम भी आई होगी। देखिए, अगर वो आपको याद नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको यह याद रखना है, आपको यह याद रखना है रूट तीन बटा दो गुणा ए। समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई रूट तीन बटा दो गुणा ए होती है। आपको सिर्फ़ यह याद रखना है। चलिए अब हम चलते हैं समद्विबाहु त्रिभुज पर या फिर आइसोसेलेस ट्रायंगल पे। देखिए, जैसा आपको इस चित्र में दिखाया गया है, चित्र नंबर तीन में, कि एक त्रिभुज दिखाया गया है जिसकी दो भुजाएँ दी हुई हैं, ए ए और तीसरी भुजा दी हुई है बी। तो समद्विबाहु त्रिभुज की डेफिनेशन भी यही होती है जिसकी दो भुजाएँ समान हो तथा तीसरी भुजा अलग हो। इसमें दो भुजा हमें दी हुई है ए और ए और तीसरी भुजा हमें दी हुई है बी। अतः यह एक समद्विबाहु त्रिभुज है। तो समद्विबाहु त्रिभुज का जो आधार होता है वह उसकी असमान भुजा होती है, वह उसकी असमान भुजा होती है। क्योंकि यहाँ पे असमान भुजा क्या है? बी है। असमान का मेरा मतलब है तीसरी भुजा जो कि अलग है, जो कि दोनों भुजाओं से अलग है। यहाँ पे देखिए यह बी सबसे अलग है, दो भुजाओं का मान ए और ए है, जबकि तीसरी भुजा का मान बी है, तो यह बी अलग है यहाँ पे, इसलिए यह आधार हमारा होता है बी या फिर असमान भुजा। असमान भुजा यहाँ बी है, इसलिए यहाँ पे बी लिखा हुआ है। और इसकी ऊंचाई क्या होती है? इसकी ऊंचाई होती है अंडर रूट, मैं लिख के भी बता देता हूँ, under root A square minus B square बटे चार, under root A square minus B square बटे चार। अब आप बोलोगे कि सर यह कैसे आया? तो देखिए यह भी बिल्कुल इसी प्रकार आया जिस प्रकार से हमारा यह समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई आई थी। जिस प्रकार से समबाहु त्रिभुज की हमने ऊंचाई ज्ञात की थी पाइथागोरस प्रमेय से, पहले हमने इस तरह से ज्ञात की थी, एक लंब डाला था, नब्बे डिग्री बनाया था, फिर हमने पाइथागोरस प्रमेय लगाया था। तो इसी प्रकार से इसकी भी ऊंचाई को हम ज्ञात कर सकते हैं। मैं इसको ज्ञात पूरा डेरिवेशन इसलिए नहीं करा रहा क्योंकि वो बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग है, वह बहुत बहुत ही टाइम लेगा और आपको उससे बहुत ज्यादा बेनिफिट नहीं होगा। आपको यह पता है वह बिल्कुल समबाहु त्रिभुज के लिए ही है, वह जैसे समबाहु त्रिभुज के लिए किया था वैसे ही समद्विबाहु त्रिभुज के लिए भी किया जा सकता है। लेकिन एक तो समद्विबाहु त्रिभुज के क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा कम आते हैं, बहुत ही ज्यादा कम, या फिर मैं कह सकता हूं ना के बराबर आते हैं एग्जाम में, इसलिए उसको स्किप कर रहे हैं।
ठीक है? तो अभी तक आपको मैं मोटा मोटा बताऊँ तो आप बोलोगे कि सर हमें याद क्या रखना है? तो देखिए, एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन आएँगे वो आएँगे, या तो आपको समकोण त्रिभुज दिया हुआ होगा या फिर बहुत ही रेयर केस में समबाहु त्रिभुज दिया होगा। तो उसकी आपको आधार निकालना आना चाहिए और ऊंचाई निकालना आना चाहिए और आधार और ऊंचाई के बाद आपसे क्षेत्रफल पूछा जाएगा। क्षेत्रफल आप एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई से निकाल सकते हैं। जैसे कि अब अगर मैं देखिए हमने यहाँ पे आधार और ऊंचाई तीनों त्रिभुज के लिए निकाल ली तो चलिए अब हम इनका क्षेत्रफल निकालेंगे। क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे? क्षेत्रफल का हमारा सूत्र होता है एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई। तो हमने देखिए समकोण त्रिभुज के लिए हमने देखा था कि बी हमारा मान लीजिए आधार हो गया और ए हमारा क्या हो गई, ऊंचाई हो गई। सी तो देखिए हमारा 90 डिग्री के सामने की भुजा है तो यह तो हो गया कर्ण, तो यह तो हो गया हमारा कर्ण। तो अब अगर मैं इसमें सूत्र लगाऊँ एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई का, एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई से, तो एक बटा दो की जगह एक बटा दो, आधार कितना है बी, ऊंचाई कितनी है ए, तो यह हमारा कितना आ जाएगा एक बटा दो गुणा ए गुणा बी, या फिर बी और ए को आपस में चेंज भी कर सकते हैं, एक बटा दो गुणा बी गुणा ए या फिर एक बटा दो गुणा ए गुणा बी, किसी भी प्रकार से लिख सकते हैं। तो इस तरह से हमारा ये क्षेत्रफल का सूत्र आ जाता है एक बटा दो गुणा ए गुणा बी समकोण त्रिभुज के लिए। सेम इसी प्रकार से अगर मैं बात करूँ कि समबाहु त्रिभुज के लिए यह फॉर्मूला कैसे आया क्षेत्रफल का, तो यह किस प्रकार आया, इसी फॉर्मूले से एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई। देखिए इसमें इसमें अगर मैं नीचे इसे सॉल्व कर रहा हूं, समकोण समबाहु त्रिभुज के लिए मैं इसे नीचे सॉल्व कर रहा हूं जिससे कि आपको ऊपर क्लियर समझ में आ जाए। एक बटा दो की जगह एक बटे दो लिखा, आधार कितना होता था, हमने बात की थी आधार होता है इसका ए, तीनों भुजाएँ बराबर हैं तो कोई भी आधार ले सकते हैं, तो इसलिए आधार हो गया ए। और ऊंचाई अगर आपको ध्यान हो तो इसकी ऊंचाई हमने कितनी निकाली थी आप पहले देख सकते हैं, रूट तीन बटा दो गुणा ए, तो इसकी जगह मैं लिख देता हूं रूट तीन बटा दो गुणा ए। तो यह देखिए कितना हो जाएगा, ए गुणा ए हो जाएगा हमारा ए स्क्वायर, ए गुणा ए हो गया हमारा ए स्क्वायर, और नीचे देखिए दो गुणा दो है तो नीचे हो गया हमारा दो गुणा दो चार, और ऊपर रूट तीन है, रूट तीन गुणा एक, रूट तीन गुणा एक, यह हो जाएगा हमारा रूट तीन। तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना आ जाएगा, रूट तीन बटा चार ए स्क्वायर, रूट तीन बटा चार ए स्क्वायर। सेम इसी प्रकार से, सेम इसी प्रकार से एक बटा दो गुणा आधार, आधार इसमें बी होगा समद्विबाहु त्रिभुज के केस में, एक बटा दो गुणा आधार, आधार इसमें बी होगा गुणा ऊंचाई, ऊंचाई क्या होगी, ऊंचाई इसमें यह होगी।
ऊंचाई समद्विबाहु त्रिभुज के केस में यह होगी। तो अगर आप इनकी वैल्यू पुट करेंगे तो आपको क्षेत्रफल का यह फॉर्मूला मिल जाएगा समद्विबाहु त्रिभुज के लिए। मैं समद्विबाहु त्रिभुज के लिए सॉल्व करके क्यों नहीं दिखा रहा हूँ? यह देखिए बहुत ही कम आता है पेपर में, या फिर मैं कहूँ ना के बराबर आता है। यह थोड़ा लेस इंपॉर्टेंट है, लेकिन यह दोनों सब, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज बहुत ही ज़्यादा आता है। उसके बाद आता है समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज बहुत ही कभी कभार दे देते हैं, इसलिए आपको इसका फॉर्मूला भी याद होना चाहिए और यह भी याद होना चाहिए। अगर समद्विबाहु त्रिभुज का आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, अगर समद्विबाहु त्रिभुज का आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये थोड़ा कम इंपॉर्टेंट होता है। तो अभी तक यह था आपके पूरे क्षेत्रफल का कंसेप्ट। आपको समझ में आया सभी बच्चों को कि त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकाला जाता है, त्रिभुज का क्षेत्रफल या फिर अलग-अलग प्रकार के त्रिभुजों का क्षेत्रफल कैसे निकाला जाता है। ठीक है, वेरी गुड। अगर आपको समझ में आया तो चलिए अब आपकी स्क्रीन पे आपको एक क्वेश्चन, आपको एक समकोण त्रिभुज दिया गया है जिसका बी आपको दिया गया है पांच सेंटीमीटर और एच दिया गया है दस सेंटीमीटर। तो आपको इस त्रिभुज का पूरे का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। आप कमेंट सेक्शन में आंसर कर सकते हैं, आज पोल सेक्शन में आंसर नहीं करना है क्योंकि पोल सेक्शन काम नहीं कर रहा है, तो इसलिए आप कमेंट सेक्शन में आंसर कर सकते हैं। देखिए गलती नहीं करनी है जल्दबाजी में, सभी बच्चों को सॉल्व करना है, सभी बच्चों को सॉल्व करना है। आपको त्रिभुज दिया गया है, उसमें आपको बी दिया हुआ है पांच सेंटीमीटर, एच दिया हुआ है दस सेंटीमीटर। आपको बी दिया हुआ है पांच सेंटीमीटर और एच दिया गया है दस सेंटीमीटर। तो आपको इस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, आपको इस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। सभी बच्चों को देखिए सॉल्व सभी बच्चों को करना है, सॉल्व सभी बच्चों को करना है। अच्छा, आप पूरा आंसर ना लिख के आप A B C D options लिख सकते हैं। पूरा आंसर लिखने की बजाय आप direct A B C D options लिख सकते हैं। वेरी गुड, काफी बच्चों के आंसर आ रहे हैं, काफी बच्चों के आंसर आ रहे हैं, वेरी गुड।
हमें एक त्रिभुज दिया गया है जिसमें हमें बी पाँच सेंटीमीटर दिया हुआ है, बी जो कि उसका आधार है, एच दी हुई है जो कि उसकी ऊंचाई है दस सेंटीमीटर, और हमें उसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। हमें उसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। सभी बच्चे सॉल्व करेंगे। वेरी गुड वैसे काफ़ी बच्चों का आंसर आ गए हैं। थोड़ी देर और वेट करते हैं, फिर इसे सॉल्व करेंगे। तीस सेकंड और वेट करते हैं, फिर इसे सॉल्व करेंगे। अच्छा किसी भी बच्चे को देखिए, ऐसा नहीं हो कि आप कहीं एक दूसरे बच्चे को अपना कंपटीशन समझे। मेरा कहने का मतलब है कि मान लीजिए अगर किसी बच्चे ने बी आंसर कर दिया तो ऐसा नहीं है अगर किसी बच्चे से सॉल्व भी नहीं हो रहा है तो वो भी बी ही आंसर कर रहा है। या फिर अगर किसी बच्चे का सी आंसर आ रहा है तो वो दूसरे को देख के बी ही आंसर कर रहा है। ऐसे नहीं करना, सभी बच्चों को अपना अपना आंसर करना है। उससे आपको पता लग जाएगा, मान लीजिए अगर आपने आंसर किया ऑप्शन सी और ऑप्शन ए सही है या फिर ऑप्शन बी सही है तो आपको फिर पता लग जाएगा कि यार मेरा क्वेश्चन गलत था और मैंने यहाँ पर गलती करी थी। तो किसी भी बच्चे का, किसी दूसरे बच्चे का आंसर कॉपी नहीं करना है। सभी बच्चों को अपना अपना आंसर लिखना है ऑनेस्टली जो उनका आंसर आ रहा है। चलिए ठीक है। तो काफ़ी बच्चों का देखिए बी आंसर आया है, लगभग लगभग सभी बच्चों ने आंसर बी दिया है। तो चलिए अब इसे सॉल्व करते हैं, देखते हैं इसका आंसर क्या आता है। तो हमें देखिए बी दिया हुआ है पाँच सेंटीमीटर, एच दिया हुआ है दस सेंटीमीटर। अगर मैं बात करूँ तो बी यह है, यह हमें पाँच सेंटीमीटर दिया हुआ है, एच हमें यह है, यह हुआ दिया हुआ है दस सेंटीमीटर। तो देखिए सबसे पहले अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक समकोण बन रहा है, यहाँ पे एक समकोण या फिर 90 डिग्री बन रहा है। तो इसका मतलब यह हमारा एक समकोण त्रिभुज है, यह हमारा समकोण त्रिभुज है। समकोण त्रिभुज का मतलब मतलब है कि मान लीजिए देखिए यह दो त्रिभुज है, अगर मैं इस पूरे त्रिभुज की बात करूँ तो पूरे त्रिभुज का मुझे नहीं पता यह किस प्रकार का त्रिभुज है, पूरे त्रिभुज का मुझे नहीं पता है किस प्रकार का त्रिभुज है, क्योंकि पूरे त्रिभुज की भुजाएँ तो तीन यह है, देखिए पूरे त्रिभुज की भुजाएँ तो मेरा यह है, तो मुझे नहीं पता यह किस प्रकार का त्रिभुज है। अगर मैं पूरे त्रिभुज की बात करूँ तो मुझे नहीं पता किस प्रकार का त्रिभुज यह है, लेकिन अगर मैं देखूँ देखिए तो यह मुझे जो एच दिया हुआ है यह त्रिभुज की ऊंचाई है। यह त्रिभुज की ऊंचाई मुझे कैसे पता लगा कि यह त्रिभुज की ऊंचाई है? तो देखिए इसे मैं इस तरह से बता सकता हूं, क्योंकि नीचे वाला तो त्रिभुज का आधार होगा, नीचे वाला त्रिभुज का आधार हुआ, और आधार पे हमने सामने वाले शीर्ष से, आधार पे हमने सामने वाले शीर्ष से 90 डिग्री डाला हुआ है, 90 डिग्री पे एक लंब डाला हुआ है।
तो ऊंचाई की डेफिनेशन भी यही होती है कि आधार के सामने वाले शीर्ष से, मान लीजिए कि अभी यह शीर्ष पॉइंट ए है, आधार के सामने वाले शीर्ष से अगर आधार पर 90 डिग्री पर एक लंब खींचा जाए तो वह उस त्रिभुज की ऊंचाई होती है। तो यहाँ पे यह जो ए, अगर मैं इसे पूरा नाम दूँ, त्रिभुज का नाम मैं एबीसी दे देता हूँ और इस पॉइंट का नाम मैं इसे एम दे देता हूँ, तो ए एम यहाँ पे त्रिभुज की ऊंचाई हो गई, जो कि मुझे कितना दिया हुआ है, 10 सेंटीमीटर दिया गया है। और आधार देखिए मुझे दिया हुआ है कितना, 5 सेंटीमीटर। तो मैं अपने फॉर्मूले पे आऊँगा। मेरा फॉर्मूला क्या होता था, क्षेत्रफल का जो सूत्र होता था वह क्या था, एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई। तो आधार की जगह मुझे कितना दिया हुआ है, आधार की जगह मुझे दिया हुआ है पाँच सेंटीमीटर, ऊंचाई की जगह मुझे दिया हुआ है दस सेंटीमीटर। तो दस गुणा पांच हो गया मेरा पचास, डिवाइड में हो गया टू, तो यह मेरा आ गया देखिए पच्चीस सेंटीमीटर स्क्वायर, पच्चीस सेंटीमीटर स्क्वायर। कुछ नहीं, मैंने सिंपल एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई का फॉर्मूला लगाया है। मुझे आधार दिया हुआ है, मुझे ऊंचाई दी हुई है, आधार और ऊंचाई मुझे दी हुई है, मैंने सिंपल फॉर्मूला लगाया, उसमें वैल्यू पुट करी तो मेरा आंसर आ गया। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर है, जो कि लगभग सभी बच्चों ने सही दिया था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा अपनी स्क्रीन पर, question number fourteen. Question number fourteen, आपको एक ब्रेड का पीस दिया हुआ है। ब्रेड का पीस आपने जरूर खाया होगा या फिर आपने देखा तो जरूर होगा। तो उसी ब्रेड का पीस आपको दिया हुआ है, उसमें आपको आधार दिया गया है तीन सेंटीमीटर और क्षेत्रफल दिया गया है छह सेंटीमीटर स्क्वायर। तो आपको ऊंचाई ज्ञात करनी है, तो आपको ऊंचाई ज्ञात करनी है। सभी बच्चे कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे और पूरा आंसर लिखने के बजाय आप ओनली ऑप्शंस लिख सकते हैं। ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या फिर ऑप्शन डी सही है। तो आप इस प्रकार से ऑप्शन लिख सकते हैं, पूरा आंसर लिखने की जरूरत आपको नहीं है। आपको एक त्रिभुजाकार, आप देखिए जो ब्रेड का पीस दिया गया है वह त्रिभुजाकार आकार का ही है, वह त्रिभुजाकार आकार का ही है। हमें उसका आधार दिया गया है तीन सेंटीमीटर और क्षेत्रफल दिया गया है छह सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हमें उस त्रिभुज की ऊंचाई ज्ञात करनी है, हमें उस त्रिभुज की ऊंचाई ज्ञात करनी है या फिर ब्रेड के पीस की जो ऊंचाई है वह ज्ञात करनी है। सभी बच्चे सॉल्व करने हैं, देखो सब क्वेश्चन सभी बच्चों को सॉल्व करना है, सभी बच्चों को सॉल्व करना है क्वेश्चन, और कोई भी बच्चे किसी दूसरे बच्चे का आंसर कॉपी नहीं करेगा। आपका जो भी आंसर आ रहा है आप उस ऑप्शन को मार्क कीजिए, कोई भी बच्चा किसी दूसरे बच्चे को देख के आंसर कॉपी नहीं करेगा। आपको ब्रेड का आधार दिया गया है और ब्रेड की ऊंचाई दी गई है।
सभी बच्चों को सॉल्व करना है क्वेश्चन, सभी बच्चों को सॉल्व करना है। त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको दिया गया है, त्रिभुज का आधार आपको दिया गया है, त्रिभुज की ऊंचाई ज्ञात करनी है। ब्रेड का पीस जो आपको दिया गया है वह त्रिभुजाकार आकार का है। सभी बच्चों को कमेंट सेक्शन में आंसर करना है। सभी बच्चों को कमेंट सेक्शन में आंसर करना है। काफी बच्चों के आंसर आ रहे हैं, वेरी गुड। काफी बच्चों के आंसर आ रहे हैं। थोड़ी देर हम और वेट करते हैं, फिर इसे सॉल्व करेंगे। थोड़ी देर और वेट करते हैं, फिर इसे सॉल्व करेंगे। 20 सेकंड और वेट करते हैं, 20 सेकंड, फिर इसे सॉल्व करेंगे। 20 सेकंड और वेट करते हैं, फिर इसे सॉल्व करेंगे। अगर किसी बच्चे ने आंसर नहीं किया है तो वो जल्दी से कमेंट सेक्शन में अपना आंसर करें। 10 सेकंड और वेट करते हैं, 10 सेकंड बाद इसे सॉल्व करेंगे। 5 second, 5, 4, 3, 2, 1। ठीक है, चलिए अब इसे सॉल्व करते हैं। देखिए, आपको एक ब्रेड का पीस दिया गया है। अगर मैं इस ब्रेड के पीस को ध्यान से देखूं तो देखिए यह एक त्रिभुज बनाता है, यह एक त्रिभुज बनाता है। अगर मैं इसकी तीनों साइडों को देखूं, अगर मैं इसकी तीनों साइडों को देखूं तो यह एक त्रिभुज बनाता है इस प्रकार का। और आपको देखिए यह क्या लगभग लगभग अगर आप देखोगे तो यह कुछ समकोण त्रिभुज की तरह लग रहा है, जो यहाँ पे 90 डिग्री का कोण बना रहा है, जो यहाँ पे 90 डिग्री का कोण बना रहा है।
ठीक है तो हमें यह तो पता लग गया कि यह हमारा किस आकार का है, यह हमारा त्रिभुजाकार आकार का है, यह हमारा त्रिभुजाकार आकार का है। तो हमने अभी त्रिभुज का क्षेत्रफल पढ़ा। देखिए हमें यहाँ पे आधार दिया हुआ है और क्षेत्रफल दिया हुआ है और सिंपल ऊंचाई पूछी है। तो हमने अभी क्षेत्रफल का सूत्र पढ़ा ही था, हमने अभी क्षेत्रफल का सूत्र पढ़ा ही था, एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, या फिर one by two into base into height. तो देखिए इसके जगह बस मैं मान रख रहा हूँ, क्षेत्रफल मुझे दिया हुआ है छह सेंटीमीटर स्क्वायर, तो मैंने क्षेत्रफल की जगह रखा छह, एक बटा दो गुणा आधार दिया हुआ है मुझे देखिए तीन सेंटीमीटर, आधार की जगह मैंने रखा तीन सेंटीमीटर, और ऊंचाई मुझे ज्ञात करनी है, ऊंचाई मुझे ज्ञात करनी है तो ऊंचाई की जगह मैंने रखा ऊंचाई। देखिए अब दो ये यहाँ पे डिवीजन में है, अगर आप इस दो को देखेंगे तो यह यहाँ पे डिवीजन में है, अगर मैं इसे इस तरफ ले जाऊंगा तो यह गुणा में हो जाएगा, तो यह गुणा में हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा देखिए छह गुणा दो बराबर एक गुणा तीन गुणा ऊंचाई। अब देखिए यहाँ तो हो गए छह दूनी बारह बराबर एक गुणा तीन कितना हो गया, तीन गुणा ऊंचाई। अब अगर तीन देखिए यहाँ पे इसके क्या है, मल्टीप्लिकेशन में है या फिर गुणा में है, अगर मैं इस तीन को यहाँ पे लेके आऊंगा इस पक्ष में तो यह भाग में हो जाएगा, तो यह आगे कैसे हो जाएगा, ट्वेल्व बटा थ्री बराबर कितना हो जाएगा ऊंचाई, ट्वेल्व बटा तीन क्या हो जाएगा ऊंचाई। तो तीन से बारह कितनी बार जाएगा, तीन से बारह जाएगा चार बार, तो ऊंचाई हमारी कितनी हो जाएगी, ऊंचाई हो जाएगी हमारी चार सेंटीमीटर, ऊंचाई हो जाएगी हमारी चार सेंटीमीटर। इसका मतलब क्या होगा, ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा, ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। शायद काफी बच्चों ने ऑप्शन ए आंसर किया है तो उन्होंने या तो सूत्र लगा दिया होगा क्षेत्रफल बराबर आधार गुणा ऊंचाई, उन्होंने एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई नहीं लिखा होगा। तो अगर आप आधार गुणा ऊंचाई लगाओगे तो आपका आंसर दो सेंटीमीटर आ जाएगा, लेकिन त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र होता है एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई। तो अगर आप यह फॉर्मूला यूज करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। यह सभी बच्चों को समझ में आया ऑप्शन सी कैसे आया, फोर सेंटीमीटर कैसे आया, यह सभी बच्चों को क्लियर है ना ऑप्शन सी कैसे आया? ठीक है, यह क्लियर है। तो देखिए क्षेत्रफल पे आज आखिरी क्वेश्चन करते हैं, क्षेत्रफल का एक आखिरी क्वेश्चन करते हैं। इसका ऑप्शन सी आंसर हो गया। यह क्षेत्रफल का आखिरी क्वेश्चन है। हमें दिया हुआ है छह मीटर की भुजा वाले समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। छह मीटर की भुजा वाले समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है।
हमें समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछा गया है, जिसकी एक भुजा हमें दी हुई है छह मीटर, जिसकी एक भुजा हमें दी हुई है छह मीटर या फिर सिक्स मीटर। अगर मैं इंग्लिश में बोलूं तो we have to find the area of an equilateral triangle with side six metre, with side six metre. सभी बच्चों को कमेंट सेक्शन में आंसर करना है, सभी बच्चों को कमेंट सेक्शन में आंसर करना है, सभी बच्चों को कमेंट सेक्शन में आंसर कर। हमें एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिसकी भुजा हमें दी हुई है छह मीटर, छह मीटर। देखिए इसे थोड़ा ध्यान से सॉल्व करेंगे, इसे थोड़ा ध्यान से सॉल्व करेंगे। इस क्वेश्चन में थोड़ा गलती होने के चांसेस हो सकते हैं, तो इसलिए इसे ध्यान से सॉल्व करेंगे। वेरी गुड, काफी बच्चों के आंसर आ रहे हैं। इस क्वेश्चन को आपको ध्यान से सॉल्व करना है। हमें एक इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया फाइंड आउट करना है जिसकी साइड हमें दी हुई है सिक्स मीटर या फिर छह मीटर की भुजा वाले समबाहु त्रिभुज का हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है। काफी बच्चों के वैसे आंसर्स आ चुके हैं। चलिए तीस सेकंड और वेट करते हैं, थर्टी सेकंड फिर इसे सॉल्व करेंगे। थर्टी सेकंड और वेट करते हैं, फिर इसे सॉल्व करेंगे। थर्टी सेकंड और वेट करते हैं। We have to find the area of an equilateral triangle with side six meter. दस सेकंड और वेट करते हैं, दस सेकंड में इसे सॉल्व करेंगे। दस सेकंड और वेट करते हैं। Five second, five, four, three, two, one. चलिए अब इसे सॉल्व करते हैं। देखिए अगर आपका थोड़ा सा क्वेश्चन रह रहा है, अगर आप बिल्कुल आंसर के नजदीक हैं तो आप सॉल्व करें और अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिख दें।
देखिए, हमें दिया हुआ है छह मीटर की भुजा वाले एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। समबाहु त्रिभुज तो सबसे पहले देखिए हम समबाहु त्रिभुज एक बना लेते हैं। समबाहु त्रिभुज हम बना लेते हैं। हमें पता होना चाहिए, देखिए समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं। समबाहु त्रिभुज में उसकी तीनों ही भुजाओं की माप बराबर होती है, या फिर अगर मैं इंग्लिश में कहूं तो इक्विलेटरल ट्रायंगल में ट्रायंगल की तीनों साइड्स जो होती हैं वो इक्वल होती हैं। तो हमें देखिए त्रिभुज की एक भुजा दी हुई है छह मीटर, एक भुजा दी हुई है हमें छह मीटर। तो क्योंकि समबाहु त्रिभुज में तीनों ही भुजाएँ बराबर बराबर होती हैं तो इसलिए तीनों ही भुजाएँ कितनी हो जाएँगी, छह छह मीटर की। तीनों ही भुजाएँ कितनी हो जाएँगी, छह छह मीटर की। अब मुझे समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। और देखिए मैं जानता हूं कि क्षेत्रफल का सूत्र तो होता है एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई। लेकिन अब मैं यहाँ पे ऊंचाई कैसे ज्ञात करूँगा, लेकिन अब मैं यहाँ पे ऊंचाई कैसे ज्ञात करूँगा, क्योंकि मुझे ऊंचाई तो दी नहीं हुई है। तो देखिए मैंने आपको बताया था कि समबाहु त्रिभुज का जो आधार होता है, अगर आपको ध्यान हो तो इस टेबल में देखिए हमने पढ़ा था, हमने एक टेबल बनाई थी, टेबल में हमने समबाहु त्रिभुज का आधार और ऊंचाई यहाँ पे यह हमने पढ़ा था कि समबाहु त्रिभुज का जो आधार होता है, देखिए ये जो ग्रीन कलर के बॉक्स में बना हुआ है, जो समबाहु त्रिभुज का आधार होता है वह तो त्रिभुज की भुजा ही होती है और इसकी ऊंचाई होती है रूट तीन बटा दो गुणा ए, रूट तीन बटा दो गुणा ए। तो हम इसी फॉर्मूले का यूज करेंगे। फॉर्मूला देखिए हमारा वही है, एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, लेकिन हमें आधार और ऊंचाई पता होना चाहिए। अब आधार और ऊंचाई को कैसे ज्ञात करते हैं समबाहु त्रिभुज में? आधार तो होता है हमारा त्रिभुज की कोई भी भुजा, एक बटा दो की जगह मैंने लिख दिया, यह होता है हमारा क्षेत्रफल का सूत्र। तो देखिए क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा दो गुणा आधार की जगह मैंने लिख दिया छह गुणा ऊंचाई क्या होती थी, ऊंचाई होती थी हमारी रूट तीन बटा दो गुणा ए। ए का मतलब क्या होता था, भुजा। हमने वहाँ पे भुजा ली थी ए, और अब हमारी भुजा है छह, तो मैंने यहाँ पे ए की जगह लिख दिया छह मीटर। हमने यहाँ पे लिख दिया ए की जगह छह मीटर। तो चलिए देखिए अब इसे सॉल्व करते हैं। देखिए यह वाला जो छह है, अगर मैं इस दो से इस छह को काटूं तो दो एकम दो और दो तिया छह, तो यह हमारा तीन बार कट गया। इसी प्रकार से अगर मैं इस छह को इस दो से काटूं तो कितना हो जाएगा, दो एकम दो और दो तिया छह। तो देखिए ऊपर हमारा कितना बच गया, ऊपर हमारा बच गया एक गुणा तीन गुणा रूट तीन गुणा तीन, और नीचे हमारा कितना बच गया, एक गुणा एक। तो देखिए एक एक को तो मैं हटा रहा हूं। अगर मैं इसकी बात करूँ तीन गुणा तीन की, देखिए तीन गुणा तीन कितना हो जाएगा हमारा नौ, और एक बच गया हमारा रूट तीन। तो रूट तीन को मैं इस एज it is लिख रहा हूँ, रूट तीन को मैं उसी प्रकार लिख रहा हूँ। तो मेरा क्षेत्रफल क्या आ गया, मेरा क्षेत्रफल आ गया नौ रूट तीन मीटर स्क्वायर।
नौ रूट तीन मीटर स्क्वायर। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन बी सही हो जाएगा। देखिए, आपको यह गलती नहीं करनी है, क्योंकि इसमें ध्यान से देखना है, आपको समबाहु त्रिभुज दिया गया है। समबाहु त्रिभुज में कोई भी बच्चे जल्दबाजी में ये नहीं करेगा, एक बटे दो गुणा आधार भी छह लिख दिया और ऊंचाई भी छह लिख दी। शायद काफ़ी बच्चों ने किया होगा तो आपने यह दो तिया छह करके और छह तिया अट्ठारह metre square option A answer कर दिया होगा। वो आपका गलत हो जाएगा, देखिए, वो आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि यह समबाहु त्रिभुज है। आपको सीधा दिया हुआ है यह समबाहु त्रिभुज या फिर इक्विलेटरल ट्रायंगल है। तो आपको ऊंचाई का फॉर्मूला पहले निकालना पड़, लगाना पड़ेगा, उससे ऊंचाई निकालनी पड़ेगी, फिर आपको एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई लगाना होगा। सभी बच्चों को यह कंसेप्ट क्लियर है समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे ज्ञात करेंगे? सभी बच्चों को यह कंसेप्ट क्लियर है कि समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे ज्ञात किया हमने? वेरी गुड देखिए, अगर आपका यह क्लियर है तो बिल्कुल आपके क्षेत्रफल क्षेत्रफल पे आपके क्वेश्चन इसी प्रकार से बनेंगे। तो देखिए, हमारे क्षेत्रफल का कॉन्सेप्ट यहीं तक था, इसके क्वेश्चंस भी हो गए। चलिए अब हम आज का नेक्स्ट कॉन्सेप्ट स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है समांतर चतुर्भुज का परिमाप और उसका क्षेत्रफल। समांतर चतुर्भुज का परिमाप और उसका क्षेत्रफल। आपने देखिए, इस समांतर चतुर्भुज या फिर पैरेललोग्राम जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं, उसके बारे में आपने ज्योमेट्री या फिर ज्यामिति में जब पढ़ा होगा, पढ़ाया गया होगा, तब आपने इसका अच्छे से इसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में और इस पैरेललोग्राम के बारे में पढ़ा होगा। देखिए, मैं आपको एक जल्दी से रिवाइज करा देता हूँ कि आखिर होता क्या था पैरेललोग्राम। आखिर पैरेललोग्राम या फिर समांतर चतुर्भुज होता क्या था। तो देखिए, इस प्रकार से एक चतुर्भुज, इस प्रकार से एक चतुर्भुज था, इस प्रकार से एक चतुर्भुज था। मान लीजिए अगर मैं इसे नाम दूँ ए बी सी डी, तो एक ऐसा चतुर्भुज जिसकी आमने सामने की भुजाएँ बराबर हो और समांतर हो। आमने सामने की भुजाएँ बराबर भी हो और समांतर भी हो। मतलब अगर मैं बात करूँ, ए बी बराबर होना चाहिए सी डी के, क्योंकि आमने सामने की भुजा है ना, ए बी के सामने, ए बी के जस्ट सामने भुजा कौन सी है, सी डी, तो ए बी बराबर होनी चाहिए सी डी के, और ए बी देखिए पैरेलल भी होनी चाहिए सी डी के। जो हम यहाँ पे एरो टाइप का, इस टाइप का निशान लगाते थे समांतर दिखाने के लिए, तो ए बी बराबर होना चाहिए सी डी के, और ए बी पैरेलल भी होना चाहिए या फिर समांतर भी होना चाहिए सी डी के। और दूसरा क्या होता था, आमने सामने की भुजा तो ये भी है आपस में, आमने सामने की भुजा तो देखिए ये भी है एडी और बीसी, एडी और बीसी भी आमने सामने की भुजा है, तो एडी और बीसी भी आपस में बराबर होने चाहिए।
एडी और बीसी भी आपस में बराबर होने चाहिए और एडी और बीसी एक दूसरे के समांतर भी होने चाहिए। तो यह आपने समांतर चतुर्भुज के केस में पढ़ा होगा। यह समांतर चतुर्भुज की प्रॉपर्टी होती है कि समांतर चतुर्भुज की जो सम्मुख भुजाएँ हैं या आमने सामने की भुजाएँ हैं, वह एक दूसरे के समांतर तथा बराबर होती हैं। यह आपने समांतर चतुर्भुज में पढ़ा होगा। तो देखिए, अब हम इसके बात करते हैं समांतर चतुर्भुज के परिमाप और उसके क्षेत्रफल के बारे में। तो समांतर चतुर्भुज की देखिए परिमाप क्या होता है। अच्छा, आप बिल्कुल बेसिक डेफिनेशन पे जाइए। बेसिक डेफिनेशन, हमने परिमाप की क्या डेफिनेशन पढ़ी थी कि किसी भी आकृति के, किसी भी बंद आकृति के चारों ओर की कुल लंबाई, चारों ओर की कुल लंबाई उसका परिमाप होता है। अब समांतर चतुर्भुज है तो मान लीजिए समान, अगर मैं इस तरह से एक समांतर चतुर्भुज बनाऊँ तो समांतर चतुर्भुज का परिमाप क्या हो जाएगा? समांतर चतुर्भुज का परिमाप क्या हो जाएगा? उसकी चारों तरफ़ की कुल लंबाई। मान लीजिए इसका नाम है पी क्यू आर एस, इसका कोई समांतर चतुर्भुज का नाम है पी क्यू आर एस। तो देखिए इसके चारों तरफ़ की कुल लंबाई कितनी हो जाएगी। मान लीजिए मैं अगर पी से चलता हूं, मैं पॉइंट पी से चलता हूं, तो पहले मैं पॉइंट पी से पॉइंट क्यू पे गया, तो मैंने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की? P Q. पहले अगर मैं पॉइंट पी से यहाँ से स्टार्ट करके पॉइंट क्यू तक गया तो मैंने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की? पी क्यू। फिर मैं क्यू से पॉइंट are तक गया तो मैंने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की? क्यू आर। फिर मैं आर पॉइंट से लेके एस पॉइंट तक गया तो मैंने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की? आर एस। और फिर मैं वापस से एस पॉइंट से होके वापस मेरे पॉइंट पी पर आ गया, तो मैंने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की? एस पी। तो देखिए मैंने कुल लंबाई तय कर ली है, मैंने पूरी कुल लंबाई तय कर ली है और वापस मैं उसी पॉइंट पर आ गया जिस पॉइंट से चला था, पॉइंट पी पर। तो इसका मतलब मैंने पूरा चक्कर लगा लिया है और मैंने जितनी टोटल दूरी तय करी या फिर मैंने जितनी लंबाई तय करी है वही इसका क्या हो जाएगा, वही इसका परिमाप हो जाएगा। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो P Q, Q R, R S, S P यह चारों ही, यह चारों ही समांतर चतुर्भुज की भुजा है, यह चारों ही समांतर चतुर्भुज की भुजा है। तो इसलिए हम कहते हैं कि समांतर चतुर्भुज की चारों भुजाओं की कुल लंबाई उसका परिमाप होता है। देखिए आपको कुछ नहीं करना, आपको बस चारों भुजाएँ, जैसा हम कहते थे कि त्रिभुज की तीनों भुजाओं की कुल लंबाई त्रिभुज का परिमाप है, समांतर चतुर्भुज में चार भुजाएँ होती हैं, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि चारों भुजाओं की लंबाई समांतर चतुर्भुज का परिमाप होती है। तो देखिए आपको इस प्रकार से एक समांतर चतुर्भुज दिया भी गया है जिसका नाम दिया गया है A B C D. A B C D एक समांतर चतुर्भुज है जिसमें आमने सामने की भुजाएँ देखिए इसमें बराबर होती हैं, तो इसलिए इस आमने सामने की भुजा ए बी और सी डी आपको दिया गया है ए, और बी सी और ए डी आमने सामने की भुजा है। देखिए ये दोनों आमने सामने की भुजा है और यह ए बी और सी डी ये आपस में आमने सामने की भुजा है, तो इसलिए आपको बी सी और ए डी का मान क्या दिया गया है, बी दिया गया है। और यह जो एरो लगाए गए हैं आप ध्यान से देखोगे डबल एरो है, एक मिनट, ये देखिए यहाँ पे डबल एरो है और यहाँ पे भी ये डबल एरो इस प्रकार लगाया गया है, तो यह समांतर को दिखाने के लिए दिखा लगाया गया है। यह आपने ज्योमेट्री में पढ़ा होगा। तो इस प्रकार से आपको एक समांतर चतुर्भुज दिया गया है ए बी सी डी, तो इसका हमें परिमाप ज्ञात करना है। तो इसका परिमाप क्या हो जाएगा? इसका परिमाप हो जाएगा इसकी चारों भुजाओं का योग, इसकी चारों भुजाओं का योग। चारों भुजाएँ कौन कौन सी है? A B B C C D और डी है। तो देखिए हमने चारों भुजाओं का योग कर दिया। अब चारों भुजाओं में एक भुजा ए बी और सी डी का मान दिया हुआ है ए, तो उनकी जगह पर हमने ए रख दिया। बी सी और डी ए का मान दिया गया है हमें बी, तो उनकी जगह पे हमने बी रख दिया। तो देखिए ए प्लस ए कितना हो गया, अगर मैं इसे यहाँ पे सॉल्व करूं, ए प्लस ए हो गया हमारा टू ए और बी प्लस बी कितना हो गया टू बी। तो यहाँ पे दो देखिए दोनों में है, तो दो मैंने यहाँ कॉमन ले लिया, दो मैंने यहाँ उभयनिष्ठ ले लिया। अब क्या बचा? ए प्लस बी, क्या बचा? ए प्लस बी। अब देखिए मैं इस यह जो भुजा है या फिर यह जो लंबाई है, इसे समांतर चतुर्भुज की लंबाई कह सकता हूं, और इस भुजा को मैं समांतर चतुर्भुज की क्या कह सकता हूं? चौड़ाई कह सकता हूं। इसे समांतर चतुर्भुज की चौड़ाई कह सकता हूं। तो मैं क्या कह सकता हूं? दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई, दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई। आपको देखिए फॉर्मूला याद अगर आपको है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं है तो सिंपल आप चारों भुजाओं का योग कर सकते हैं। चारों भुजाओं का योग किया और वो परिमाप हमारा आ जाएगा। तो यह होता है समांतर चतुर्भुज का परिमाप। सभी को समझ में आया कि परिमाप क्या होता है, समांतर चतुर्भुज का परिमाप कैसे ज्ञात करते हैं? सभी को बहुत ही आसान है, चारों भुजाओं का सिर्फ योग करना है। त्रिभुज में तीन भुजाएँ होती हैं तो हम तीनों भुजाओं का योग करते हैं, समांतर चतुर्भुज में चार भुजा होती है तो हम चारों भुजाओं का योग करते हैं। ठीक है, वेरी गुड। अगर देखिए यह समझ में आया समांतर समांतर चतुर्भुज का परिमाप, तो अब हम चलते हैं समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल पर। देखिए हम फिर से वही बिल्कुल बेसिक डेफिनेशन पे चलते हैं कि हमने क्षेत्रफल का क्या पढ़ा था। क्षेत्रफल हमने पढ़ा था कि किसी भी बंद आकृति द्वारा जितना स्थान घेरा जाता है वही उस आकृति का क्षेत्रफल होता है। तो यही देखिए समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल की भी यही डेफिनेशन है कि समांतर चतुर्भुज द्वारा घेरा गया स्थान ही उसका क्षेत्रफल होता है। समांतर चतुर्भुज द्वारा घेरा गया स्थान ही उसका क्षेत्रफल होता है। मान लीजिए एक कोई समांतर चतुर्भुज इस प्रकार से दिया गया है आपको, जिसका नाम है ए बी सी डी, जिसका नाम है समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी। अब देखिए यह पूरा, यह पूरा इतना ही स्पेस घेर रहा है जितना मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूं नीले कलर से, यह पूरा इतना ही स्पेस घेर रहा है। तो यही इस त्रिभुज, सॉरी, यही इस समांतर चतुर्भुज का क्या होगा, यही इस समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल हो जाएगा। यही इस समांतर चतुर्भुज का क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल हो जाएगा।
तो देखिए, इस क्षेत्रफल को अब मैं कैसे ज्ञात कर सकता हूँ, इस क्षेत्रफल का ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या होता है, तो अब हम उसके बारे में पढ़ेंगे। तो अगर मैं बात करूँ कि इस प्रकार से कोई एक समांतर चतुर्भुज आपको दिया गया है जिसमें आपको ए बी दिया हुआ है ए और ए डी आपको दिया हुआ है बी, क्योंकि देखिए ए बी और सी डी आपस में बराबर भुजाएँ हैं, क्योंकि एक दूसरे के सम्मुख है ना आमने सामने की, और हमने अभी हमने पढ़ा कि आमने सामने की भुजाएँ बराबर और समांतर दोनों ही होती हैं, तो इसलिए ए बी बराबर होगा सी डी के, इसलिए यह आ गया ए बी बराबर सी डी ए और बी सी बराबर ए डी आ गया है बी, बी सी बराबर ए डी आ गया है बी। तो अब मैं इसका क्षेत्रफल किस प्रकार से ज्ञात कर सकता हूं? तो देखिए, क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए इसका फॉर्मूला जो होता है, देखिए मैं वह फॉर्मूला बता देता हूं पहले आपको। इसका जो फॉर्मूला होता है वह होता है आधार गुणा ऊंचाई, आधार गुणा ऊंचाई। समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है वह होता है आधार गुणा ऊंचाई, या फिर अगर मैं इंग्लिश में बोलूं तो बेस इनटू हाइट। देखिए यह कुछ कुछ त्रिभुज के क्षेत्रफल की तरह ही है, ट्रायंगल के एरिया के जैसा ही है। वह कैसे? ट्रायंगल का एरिया होता था एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, और इसमें हमें दिया हुआ है आधार गुणा ऊंचाई, मतलब कि अगर मैं एक बटा दो को हटा दूँ तो यह जो हमारा बचता है यह समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बचता है। देखिए इसे अगर मैं और अच्छे से समझाऊं, इसे अगर मैं और अच्छे से समझाऊं तो अभी हमने पढ़ा, इससे पहले ही हमने जस्ट पढ़ा, मान लीजिए इस प्रकार यह कोई एक त्रिभुज है, इस प्रकार यह कोई एक त्रिभुज है, इसका क्षेत्रफल हमने पढ़ा था, इसका क्षेत्रफल हमने पढ़ा था एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, या फिर अगर इंग्लिश में मैं बोलूं एक बटे दो गुणा बेस इंटू हाइट। अभी हम बात कर रहे हैं समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल की, अभी हम बात कर रहे हैं समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल की। तो देखिए मैं यह दिखाना चाह रहा हूं कि आखिर समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल है वह आता कैसे है, वह समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल आता कैसे है। आपको यह समांतर चतुर्भुज को दिया गया है ए बी सी डी, आपको यह समांतर चतुर्भुज दिया गया है ए बी सी डी। तो देखिए इसे मैं दो भागों में अगर मैं डिवाइड करूं, अगर मैं इसे दो भागों में डिवाइड करूं तो क्या मुझे दो ट्रायंगल की तरह नजर आ रहे हैं? देखिए एक ट्रायंगल तो यह हो गया ए बी सी, एक ट्रायंगल मेरा यह हो गया, एक ट्रायंगल मेरा यह हो गया। तो यह एक समांतर चतुर्भुज में दो ट्रायंगल बन रहे हैं, एक समांतर चतुर्भुज में दो ट्रायंगल बन रहे हैं। तो देखिए अगर मैं इसे ऐसे ज्ञात करूँ कि इसका क्षेत्रफल अगर मैं ज्ञात करूँ तो क्योंकि देखिए दो ट्रायंगल बन रहे हैं तो मैं दो गुणा एक ट्रायंगल का एरिया, इसे मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ। देखिए दो ट्रायंगल है इसलिए दो से गुणा किया, और एक ट्रायंगल का एरिया क्या होता है एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई।
एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई। तो इस दो से ये दो कैंसिल हो गया तो इसका क्षेत्रफल क्या बचा? आधार गुणा ऊंचाई। इसका क्षेत्रफल क्या बचा? आधार गुणा ऊंचाई। तो इस तरह से आप अगर इसे रटना भी नहीं चाहें तो आप इसे समझ सकते हैं कि आखिर यह समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल आया कैसे, यह जो आधार गुणा ऊंचाई लिखा हुआ है यह आया कैसे। तो यह देखिए इसी प्रकार आया है कि दो ट्रायंगल बनते हैं क्योंकि समांतर चतुर्भुज में, इसलिए आ गया है आधार गुणा ऊंचाई। तो ये ये आपको समझ में आया कि देखिए समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है और इसे कैसे ज्ञात करते हैं। इसका जो फॉर्मूला आया है बी इंटू एच आधार गुणा ऊंचाई, यह कैसे आया है, यह सभी बच्चों को क्लियर है ना? सभी बच्चों को यह क्लियर है? ठीक है, वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छे। तो देखिए इसमें हमारा पूरा कंसेप्ट हमें यह तो पता लग गया कि क्षेत्रफल जो होता है वह होता है आधार गुणा ऊंचाई। जो हमारा फॉर्मूला होता है वह होता है आधार गुणा ऊंचाई। अब देखिए इस आधार गुणा ऊंचाई को लगाते कैसे हैं, मतलब इसे जब अप्लाई करने की बात आती है तो इसे हम अप्लाई कैसे करेंगे, इसे क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए मान लीजिए यह कोई हमें दिया हुआ है एक बट सम, यह कोई हमें समांतर चतुर्भुज दिया गया है, तो इसका क्षेत्रफल होता है आधार गुणा ऊंचाई। मान लीजिए मुझे भुजा ए बी दी हुई है ए और भुजा एडी दी हुई है बी, क्योंकि ए बी के सामने की भुजा देखिए सी डी है और यह समांतर चतुर्भुज में आमने सामने की भुजाएँ बराबर होती हैं, इसलिए यह भी ए होगा और इसके सामने की भुजा बी सी है, इसलिए यह भी बी होगा। तो देखिए इसमें आधार तो मैं, अगर इसमें आधार हम कोई भी भुजा को ले सकते हैं, या तो मैं ए बी को ले लूँ या मैं बी सी को ले लूँ। अब आप बोलोगे सर ये दोनों भी तो भुजाएँ हैं, सी डी और एडी, सी डी और एडी भी तो भुजाएँ हैं, बिल्कुल सी डी और एडी भी भुजा हैं, लेकिन अगर मैं ए बी को लेता हूँ या देखिए सी डी को लेता हूँ एक ही बात है, क्योंकि दोनों का ही मान क्या है, दोनों का ही मान ए है। और अगर मैं बीसी को लेता हूँ या फिर मैं एडी को लेता हूँ तो दोनों की ही एक ही बात है, क्योंकि दोनों का ही मान बी है। तो इसलिए मैं अभी के लिए ए बी और बीसी के बारे में ही बात कर रहा हूँ। अभी के लिए मैं किसमें बात कर रहा हूँ, अभी के लिए मैं ए बी और बीसी के लिए ही बात कर रहा हूँ। तो देखिए मैं सबसे पहले मानता हूँ आधार ए बी को, मैं सबसे पहले आधार मानता हूँ ए बी को। तो अगर मैं ए बी को आधार मानता हूँ तो मुझे ए बी को आधार मानने के लिए मुझे ऊंचाई किसको माननी होगी, ए बी को। देखिए आप ये गलती मत कीजिए कहीं आप आधार इसे मान लें ए को और ऊंचाई मान लें आप बी को, नहीं, यह जो भुजा दी हुई है यह देखिए 90 डिग्री के कोण पे नहीं है, यह 90 डिग्री के कोण पे नहीं है।
समांतर चतुर्भुज में कोई भी कोण 90 डिग्री का नहीं होता है। यह समांतर चतुर्भुज में कोई भी कोण 90 डिग्री का नहीं होता है, इसलिए इसमें यह जो भुजा होगी आपकी बी, यह 90 डिग्री पे नहीं है, इसलिए यह ऊंचाई नहीं होगी। ऊंचाई के लिए क्या करते हैं ना, एक परपेंडिकुलर इस तरह डालते हैं। ऊंचाई के लिए इस तरह एक परपेंडिकुलर डालते हैं, यह होता है आपका एच। तो अगर आप भुजा को मान रहे हैं, इस ए बी को आधार मान रहे हैं, अगर आप इस ए बी को आधार मान रहे हैं तो आपकी ऊंचाई हो जाएगी यह एच, यह वाला एच, मतलब कि ए बी और सी डी के बीच की दूरी, ए बी और सी डी के बीच की दूरी, अगर आप इसे आधार मान रहे हैं भुजा ए बी को या फिर ए को। लेकिन अगर आप बी सी को आधार मान रहे हैं, लेकिन अगर आप इस भुजा को आधार मान रहे हैं, या फिर अगर मैं यहाँ लिखूं, अगर आप इसे आधार मान रहे हैं तो फिर आपको ऊंचाई यह वाली लेनी होगी जो कि मैं ग्रीन कलर से दिखा रहा हूं, जो कि मैं ग्रीन कलर से दिखा रहा हूं। मान लीजिए इसे अभी के लिए मैं नाम दे देता हूं कुछ भी, इसे कैपिटल एच या फिर बड़ा एच नाम दे देता हूं, तो फिर आपको ऊंचाई क्या माननी होगी, तो फिर आपको यह कैपिटल एच ऊंचाई माननी होगी। लेकिन अगर मैं आधार इस स्मॉल ए को मान रहा हूं तो इसे स्मॉल एच को मुझे ऊंचाई माननी होगी। यह आपको समझ में आया कि कौन सी ऊंचाई माननी है। अगर आप आधार यह मान रहे हैं तो आपको ऊंचाई ये माननी है, लेकिन अगर आप आधार को बी मान रहे हैं तो आपको जो ऊंचाई है वो माननी है कैपिटल एच। इसमें देखिए आधार, आधार और ऊंचाई का ही खेल है। आपको यह पता होना चाहिए कि आधार है तो उसके रेस्पेक्ट में ऊंचाई क्या होगी, उसके रिस्पेक्ट में ऊंचाई क्या होगी। जैसे कि अगर मैं देखिए यहाँ बात करूं, अगर मैं यहाँ बात करूं तो मैंने आधार को क्या माना है, देखिए मैंने अच्छा इसमें यह थोड़ा गलत दिया हुआ है। यहाँ पे अगर मैं आधार की बात करूं तो आधार यहाँ पे ए है, तो यह बी की जगह ए आएगा, बी की जगह ए आएगा। और ऊंचाई क्योंकि हमने आधार ए माना है तो ऊंचाई हमारी यह वाली होगी, ऊंचाई हमारी यह वाली होगी जो कि हमें एच दी हुई है। तो हमारा क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल हो जाएगा हमारा ए गुणा एच, क्षेत्रफल हो जाएगा हमारा ए गुणा एच। तो इस प्रकार से हम समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल भी आराम से निकाल सकते हैं। आपको सिर्फ फॉर्मूला याद रखना है, आधार गुणा ऊंचाई, और आपको यह ध्यान रखना है कि अगर मैं आधार ले रहा हूं तो मुझे उसके रिस्पेक्ट में ऊंचाई क्या लेनी है। अगर मैं ए को आधार ले रहा हूं तो मुझे ऊंचाई एच लेनी है। अगर मैं बी को आधार ले रहा हूं तो देखिए बी को अभी मुझे, अभी कोई बच्चा बोलेगा कि सर मैं बी को आधार लेना चाहता हूं, बिल्कुल आप बी को आधार ले सकते हैं, लेकिन देखिए बी के लिए हमें ऊंचाई नहीं दी हुई है। बी के लिए ऊंचाई यह होनी चाहिए कुछ इस, इस प्रकार की, कुछ इस प्रकार की ऊंचाई होनी चाहिए, यह मुझे दी नहीं हुई है, तो मुझे यहाँ पे ए को ही आधार मानना पड़ेगा और ज्यादातर आपको ए ही, इस वाली भुजा को ही आधार मानना होता है। लेकिन अगर किसी केस में मान लीजिए आपको बी इस तरह की कुछ ऊंचाई दी हुई हो, इस तरह की कुछ ऊंचाई दी हुई हो, तो फिर आप इस वाली भुजा को आधार मानेंगे, तो फिर आप इस वाली भुजा को आधार मानेंगे।
चलिए देखिए आपका क्षेत्रफल का कॉन्सेप्ट यही था, यही बात यहाँ पे बताई हुई है। देखिए नोट में अगर मैं देखूँ कि हम आधार के रूप में समांतर चतुर्भुज की कोई भी भुजा ले सकते हैं, हम चारों में से कोई भी भुजा ले सकते हैं, लेकिन फिर हमें शीर्षलंब या फिर ऊंचाई, अगर मैं शीर्षलंब की जगह ऊंचाई कहूँ तो हमें ऊंचाई उसी भुजा का लेना होता है जिसे हमने आधार माना है। यह वही बात है जो मैंने अभी आपको समझाई है। और इसमें यही बता गया है कि देखिए अगर मैं इस ए बी मान लीजिए यह कोई दो भुजा है, ए बी, यह जो भुजा है ए बी और सी डी, अगर मैं इन दोनों के बीच में एक परपेंडिकुलर डालूं, इन दोनों के बीच में एक लंब डालूं, तो इसे त्रिभुज की क्या, इसे सॉरी समांतर चतुर्भुज की क्या कहते हैं, समांतर चतुर्भुज की इसे ऊंचाई कहते हैं, जो कि हमें ऑलरेडी यहाँ दिया हुआ है एच, जो कि हमें ऑलरेडी दिया हुआ है एच, और यह 90 डिग्री भी बनाया हुआ है, तो इसलिए यह हमारी समांतर चतुर्भुज की ऊंचाई हो गई। देखिए आज एक क्वेश्चन कर लेते हैं हम इसका, एक क्वेश्चन जल्दी से इसे सॉल्व कर दीजिए आप कमेंट सेक्शन में। यह आपका आज का लास्ट क्वेश्चन है, यह आपका आज का लास्ट क्वेश्चन है। अच्छा, यीशु रानी ने हैंड रेज किया। यस यीशु रानी, आपका कोई डाउट है क्या? यीशु रानी के नाम से जो भी बच्चा है, आपका कोई डाउट है क्या? ठीक है, अगर कोई डाउट नहीं है, सभी बच्चों को देखिए सॉल्व करना आज का लास्ट क्वेश्चन है बस, इसके बाद आप जा सकते हैं, इसके बाद आप जा सकते हैं। यह आज का लास्ट क्वेश्चन है, जल्दी से सभी बच्चे इसे सॉल्व करेंगे। वेरी गुड, काफी बच्चों के आंसर आ भी गए हैं। जल्दी से सॉल्व करेंगे, एक मिनट और वेट करते हैं फिर इसे सॉल्व करेंगे। एक मिनट और वेट करते हैं फिर इसे सॉल्व करेंगे। Very good very good very good, लगभग सभी बच्चों के आंसर आ गए हैं, तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए देखिए हमें त्रिभुज का सॉरी समांतर चतुर्भुज का हमें परिमाप दिया पूछा गया है और हमें दो भुजाएँ दी हुई हैं, ए बी और ए डी। हम जानते हैं समांतर चतुर्भुज के सम्मुख भुजाएँ आमने सामने की भुजाएँ बराबर होती हैं। तो देखिए ए बी के सामने की भुजा क्या है, सी डी, तो यह भी हमारी 9 सेंटीमीटर हो जाएगी। और ए डी के सामने की भुजा क्या है हमारी, बी सी, तो यह भी 7 सेंटीमीटर हो जाएगी। अब हमें परिमाप पूछा गया है, परिमाप क्या होता है, समांतर चतुर्भुज की चारों भुजाओं की कुल लंबाई। चारों भुजाएँ क्या क्या हैं, एक 9 सेंटीमीटर है, एक 7 सेंटीमीटर है, फिर एक 9 सेंटीमीटर है, फिर एक 7 सेंटीमीटर है। तो अगर मैं इन्हें आपस में जोड़ूं तो 9 और 9 कितने हो जाएँगे, 18 प्लस 7 और 7 कितने हो जाएँगे, 14 सेंटीमीटर। तो यह मेरा कितना आ जाएगा, 32 सेंटीमीटर, यानी कि ऑप्शन ए मेरा सही आंसर होगा, ऑप्शन ए आंसर सही होगा।
चलिए, आपकी आज की क्लास यहीं तक थी। आपको अभी होमवर्क मैं बता देता हूँ और फिर आप उसके बाद जा सकते हैं। उसके बाद आप जा सकते हैं।